Preview.
नमस्कार, आप देख रहे हैं आर सोनी न्यूज़। मैं हूं आपके साथ अंजलि सिंह। उत्तर प्रदेश के जिला बरेली के कोतवाली नवाबगंज क्षेत्र में मकरंदपुर गांव के पास हाईवे मार्ग पर एक युवक का शव मिला है। शव मिलने से गांव में सनसनी फैल गई है। जैसे ही पुलिस को यह सूचना मिली, पुलिस फौरन वारदात पर, मौके वारदात पर पहुंची और शव को पोस्टमार्टम के लिए आगे भेज दिया गया। मृतक का नाम भूपेंद्र गंगवार बताया जा रहा है। मृतक की उम्र करीब 19 साल थी और मृतक घर में चार भाइयों में सबसे छोटा था। परिजनों ने और उनके उसके माँ बाप ने मृतक के ये भी बताया है कि वो नशे का आदी था और पेशे से वो ड्राइवर था। और एक सप्ताह से जब शव मिला भूपेंद्र गंगवार का, उससे पहले वो एक हफ्ते से यानी एक सप्ताह से लापता था। आइए देखते हैं AKHLAK ANSARI की ये पूरी रिपोर्ट।
जिला बरेली के थाना कोतवाली नवाबगंज क्षेत्र के जियोरा मकंदपुर गांव स्थित हाईवे मार्ग के पास एक युवक का मृतक अवस्था में शव मिलने में क्षेत्र से सनसनी फैल गई। इस दौरान सूचना पर पहुंची पुलिस ने मृतक के शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। यह भाइयों में से सबसे छोटा था। भूपेंद्र गंगवार पुत्र राम बहादुर उन्नीस वर्षीय पुत्र सबसे छोटा था। बड़े भाई का नाम सुनील कुमार, दूसरे का नाम विजयपाल कुमार। चार भाइयों में सबसे छोटा भाई था। परिजनों ने बताया कि मृतक जोरा मकरंदपुर गांव का रहने वाला था और पेशे से ड्राइवर था। साथ ही उन्होंने बताया कि वह नशे और शराब का आदी था। कुछ दिन पहले अपने घर से चार पाँच दिन पहले से घर से लापता था। परिजनों ने बताया कि मृतक एक सप्ताह से घर से बाहर था। घटना की सूचना जैसे ही मृतक के परिवार को पहुंची तो परिवार में कोहराम मच गया। पुलिस के पूछने पर परिवार वालों ने बताया कि वह शराब का ज्यादा आदी था, इसलिए हम सत्य आधार पर किसी का नाम नहीं ले रहे हैं। हमें किसी पर कोई भी शक नहीं है। कोतवाल अशोक कुमार कंबोज पुलिस फोर्स के साथ पहुंचे, सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए रेफर कर दिया है। खबर जियोरा मकरंदपुर गांव स्थित की है, जहां पर शराब के नशे में भूपेंद्र गंगवार की जान गई। परिवार वालों ने बताया वह नशे का आदी था और पेशे से ड्राइवर था, जिसकी वजह से अब और अब उसकी मौत के बाद पूरे गांव में कोहराम मच गया है और परिवार का रो रो के बुरा हाल हो गया।